नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो उत्तराखण्ड लोक सेवा आयोग द्वारा Assistant Accountant सहायक लेखाकार के पदों पर जो है भर्ती विज्ञापन निकाला जाएगा। तो कुल पदों की संख्या की अगर हम बात करें तो छः सौ तिरसठ पोस्टों पर जो है वैकेंसी निकालने वाला है, 663। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगी, किस तरीके से आप लोग फॉर्म भर पाएंगे, कब इसके एग्जाम रहेंगे, क्या Syllabus रहेगा, तो कंप्लीट हम बात करेंगे। और जितने भी नए कैंडिडेट्स हैं इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलेगी। ठीक है, तो सबसे पहले एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो 21 से 42 वर्ष तक के सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो है एज लिमिट है। उसके बाद आपको जो है रिजर्वेशन भी मिलेगा, S C, S T, O B C और जो आपके फिजिकल हैंडीकैप जितने भी अदर रिजर्वेशन क्राइटेरिया रहता है उसमें। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं आपका जो है फॉर्म कौन-कौन भर सकता है। ठीक है, तो ये जो भर्ती प्रक्रिया थी पहले किसके पास थी, UKSSSC ने इसका एग्ज़ाम पहले कराया है, जिसमें कि उसको निरस्त करके दोबारा से जो है ये एग्ज़ाम कराया जाएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी त्रुटियां हो गई थी, जो उसके क्वेश्चंस थे वो काफ़ी गलत हो गए थे। ठीक है, तो अब ये एग्ज़ाम किसके द्वारा कराया जाएगा, UKPSC द्वारा कराया जाएगा। तो सभी लोगों को एक दोबारा से मौका मिल रहा है, जितने भी नए कैंडिडेट्स हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, पुराने कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई भर्ती विज्ञापन कब से निकलेगा उसकी ऑफिशियल जानकारी आपको देते हैं। तो आप देख सकते हैं उत्तराखण्ड लोक सेवा आयोग के अंतर्गत ये जो है वैकेंसी निकाली जाएगी, जिसमें कि सहायक लेखाकार और लेखा परीक्षा परीक्षक, ठीक है, तो ये इसमें रहने वाला है, जो कि Assistant Accountant और ऑडिटर की वैकेंसी रहने वाली है, जो कि 28 अक्टूबर को आप लोग जो है फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ठीक है, जो विज्ञापन आपका जारी होगा वो 28 अक्टूबर 2022 को रहेगा। एग्जाम जो रहने वाला आपको 12 फरवरी को रहेगा। वन आरक्षी की भी जो है वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक और वैकेंसी रहने वाली है लेखपाल, ठीक है, तो इसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो इसमें पाँच सौ चौवन पोस्टें रहने वाली है। ठीक है, तो लेखपाल की भी मैंने वीडियो पहले बना दी है, तो उसको जाके आप देख सकते हैं किस तरीके से Syllabus रहने वाला है, किस तरीके से एज लिमिट रहेगी, उसकी पूरी कंप्लीट जानकारी आपको मिल जाएगी। तो अभी हम बात कर रहे हैं सहायक लेख सहायक लेखाकार और लेखा परीक्षक की। ठीक है, तो अभी आप देख सकते हैं आपका जो एग्ज़ाम रहेगा 12 फरवरी को और अप्लाई करेंगे आप लोग 28 अक्टूबर से। तो अब बात कर लेते हैं कि क्या इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है, क्या एज लिमिट रहनी चाहिए, किस तरीके से कौन-कौन सी जो है डॉक्यूमेंट्स की नीड होगी, क्या इसमें जो है कंप्यूटर का डिप्लोमा सर्टिफिकेट या सीसीसी सर्टिफिकेट की मान्यता मतलब मांगा जाएगा। ठीक है, तो पहले ही मैं आपको बता दूं पद जो रहने वाले हैं वो 600, ठीक है, 663 पद इसमें रहेंगे। और इसमें जो ये भर्ती विज्ञापन है ये पहले का है, तो इसमें पदों की संख्या बढ़ा दी गई है। जो संशोधित पद हैं आपके वो 28 तारीख को आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अक्टूबर की 28 तारीख को। तो अभी आप लोग सब सिर्फ मेन चीज़ क्या देखिए, क्वालिफिकेशन और जो आपकी एज लिमिट है किस तरीके से रहेगी। पहला पद है आपका सहायक समीक्षा अधिकारी लेखा का कुल पद इसमें एक है जो कि सामान्य वर्ग का रहने वाला है। वेतनमान की बात करें तो इसमें आपका लेवल सेवन की ये है जो वैकेंसी रहने वाली है, तो इसमें चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक इसमें आपका जो है वेतनमान रहेगा। आयु सीमा आपकी 21 वर्ष से 42 वर्ष तक के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी के, और जो है आपको रिजर्वेशन भी मिलेगा S C S T O B C को जिस तरीके से मिलता है। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं शैक्षणिक अर्हता की। भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में बी कॉम या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अन्य कोई समकक्ष अर्हता, ठीक है, तो जितने भी कॉमर्स के कैंडिडेट्स हैं वो इसके फॉर्म को जो है भर सकते हैं। कंप्यूटर का जो है हिंदी व अंग्रेजी में न्यूनतम चार हज़ार की डिप्रेशन की प्रति घंटे की क्या होनी चाहिए, गति होनी चाहिए। ठीक है, तो हिंदी इंग्लिश में आपकी जो है टाइपिंग टेस्ट भी इसमें रहने वाला है। पहली चीज़ क्या मांगी गई है, बी कॉम मांगा गया है और या मान्यता प्राप्त समकक्ष मतलब उसके रिवेलेंट, ठीक है, उसके बराबर में जो कोई कोर्स होगा तो वो इसमें मान्य रहेगा। ठीक है, तो इसके बाद बात कर लेते हैं अधिमान जो रहेगा लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने वाले के आयु में ज्येष्ठ अभ्यर्थी को जो है चयन सूची में ऊपर रखा जाएगा। अब बात कर लेते हैं Syllabus किस तरीके का रहने वाला है। देखिए Syllabus जो रहेगा आपका इसका सौ नंबर का रहेगा, लेकिन जो इसका Syllabus है वो थोड़ा चेंज रहेगा, इसमें आपका सब्जेक्टिव वाइज क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो उसका मैं लास्ट में आपको बता दूंगा कि Syllabus किस तरीके का रहने वाला है, तो वीडियो को आप पूरा एंड तक ज़रूर देखिए और ये Syllabus मैं आपको टेलीग्राम लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आपको प्रोवाइड हो जाएगा। इसके बाद दूसरा पद है आपका लेखाकार का। ठीक है, तो इसमें आपका ये आपके कौन से विभाग के अंतर्गत है, जल, ठीक है, जल निगम के अंतर्गत है, ज पेयजल संस्थान के अंतर्गत ये रहने वाला है। लेवल सिक्स की ये वैकेंसी रहेगी और इसमें कुल पद आठ है। वेतनमान पैंतीस हज़ार से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक रहेगा। आयु सीमा सभी में सेम रहने वाली है। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है इसमें आपका स्नातक मांगा गया है। ठीक है, तो ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए वाणिज्य से। ठीक है, तो वाणिज्य मतलब कॉमर्स से आपकी स्नातक डिग्री ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अकाउंट्स अकाउंट्स की जो रहेगा आपका सहित उपाधि होगी। ठीक है, तो ये इसमें मान्यता प्राप्त मांगा गया है। ठीक है, तो इसमें भी आपकी लिखित परीक्षा रहेगी सौ नंबर की, दो घंटे की ऑब्जेक्टिव टाइप। ठीक है, तो ये सभी जो Syllabus रहेगा सभी का सेम रहने वाला है, तो उसका मैं आपको डिटेल पर बता दूंगा। लेखाकार का एक पद इसमें रहने वाला है जिसमें कि आयु सीमा भी इक्कीस से बयालीस वर्ष तक रहने वाली, शैक्षणिक अर्हता की डी टी आई, ठीक है, डी टी आई या भारत में विधि द्वारा स्थापित वाणिज्य में जो है आपका पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है, तो एम एम कॉम जो है इसमें मांगा गया है। ठीक है, तो जो है इसमें आप देख सकते हैं स्नातकोत्तर उपाधि मतलब जिसको पीजी कहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन।
एम एम कॉम जो है इसमें मांगा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। इसके बाद भी इसमें Syllabus सेम रहेगा। सहायक लेखाकार, ठीक है, तो ये जो है भर्ती सबसे बड़ी भर्ती रहने वाली है, इसमें काफ़ी ज़्यादा पद हैं। तो अभी ये पद आपके 500 के करीब करीब 550 तक रहने वाले हैं और इसका जो है पूरा Syllabus मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले देखते हैं विभिन्न विभागों में इसके पद रहने वाले हैं, जैसे कि समाज कल्याण विभाग में 15 पद रहेंगे, जिला अधिकारी चंपावत में 5 पद, जिला अधिकारी टिहरी में 9 पद, ठीक है। तो हर एक विभाग में जो है इसके पद रहेंगे। जिला अधिकारी आप देख सकते हैं विभिन्न जो विभाग रहेंगे उसमें पद रहने वाले हैं। तो जिला अधिकारी गढ़वाल में 11 पद रहेंगे, उधम सिंह नगर में 8 पद रहेंगे, रुद्रप्रयाग में 7, पिथौरागढ़ में 14, देहरादून में 3, बागेश्वर में 7 और चमोली में 15 पद रहेंगे, नैनीताल में 6 पद रहेंगे। और इसके बाद है उद्यान विभाग में 28 पद रहेंगे, जो कि पर्यटन विभाग में 17 पद और लोक निर्माण विभाग में 9 पद। इसके बाद है आपका शहरी विकास विभाग 29 पद इसमें रहने वाले हैं, शहरी विकास विभाग में भी 3 पद। इसके बाद सहकारी समितियां जिसमें कि 4 पद रहने वाले हैं, उद्योग विभाग में 13 पद, ठीक है, अल्पसंख्यक विभाग जो रहेगा उसमें आपके 2 पद रहेंगे, जनजाति कल्याण विभाग में 1 पद। और इस तरीके से काफ़ी पद हैं, काफ़ी लंबी चौड़ी ये लिस्ट रहने वाली है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा अभी आप देख रहे होंगे कृषि विभाग 69 पद इसमें रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कर्मचारी राज्य बीमा योजना श्रम चिकित्सा सेवाएं, ठीक है, तो इसमें आपके 2 पद रहेंगे। तो ये एक एक दो दो सभी में रहने वाले हैं। तो ये काफ़ी लंबी चौड़ी पीडीएफ है, तो इसका टेलीग्राम में मैं आपको पूरी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो आप सीधे बात कर लेते हैं, यहाँ पे एक पद और है वन विकास निगम, ठीक है। तो वन विकास निगम में 59 पद रहने वाले हैं, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा पद इसमें निकाले गए हैं, करीब करीब 550 के करीब करीब ये पद रहने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप योग देख सकते हैं। तो ये अभी इसके बाद इसको संशोधित करके इस, इनके पदों को जो है बढ़ा दिया गया है, तो उसका संशोधित विज्ञापन आपको 28 अक्टूबर को देखने को मिलेगा। अब वेतनमान की बात कर लेते हैं। लेवल नौ, लेवल 5 की ये वैकेंसी रहने वाली 29,200 से लेके देखिए 92,300 तक जो है इसका वेतन रहने वाला है। आयु सीमा सभी में जो है सेम रहेगी, 21 से 42 वर्ष। अब देखिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है, अभ्यर्थी के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से क्या होना चाहिए, कॉमर्स में स्नातक की उपाधि होनी चाहिए, या फिर बीबीए, बीबीए मतलब बैचलर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन अथवा पोस्ट ग्रेजुएशन इन अकाउंटेंसी तथा हिंदी में टंकण 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की स्पीड होनी चाहिए। देखिए पहले आपका जो है लिखित परीक्षा होगी, जब आप लिखित परीक्षा पास कर लेंगे उसके बाद है जो है आपका कंप्यूटर का टाइपिंग टेस्ट रहने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं, Syllabus सभी का सेम होगा, वो मैं आखिरी में सभी को बता दूंगा। अब बात कर लेते हैं कैशियर कम सहायक लेखाकार की, तो एक ही पद इसमें रहेगा, जनरल कैटेगरी का लेवल 4 की ये वैकेंसी रहने वाली। लेखा प्रशिक्षण के जो हैं 53 पद इसमें रहने वाले हैं।
तो ऑडिटर की ये वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। तो ऑडिटर लेखा प्रशिक्षण की जो रहती है, इसका वेतनमान भी लेवल पाँच की वैकेंसी है। तो इसमें देखिए एक चीज़ कि इसमें जो शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है, तो इसमें आपके पास पहले तो वाणिज्य में स्नातक होना चाहिए और साथ में सी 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 सर्टिफिकेट, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जो कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए वो, अथवा ओ लेवल का प्रमाण पत्र होना चाहिए। साथ में आपको देवनागरी लिपि मतलब हिंदी का ज्ञान भी होना मांगा जाएगा। जैसे वीपीडीओ की जो भर्ती हुई थी उसमें भी सीसीसी सर्टिफिकेट मांगा गया था, तो उसी प्रकार से आपका जो ऑडिटर का ये पोस्ट रहने वाली है उसमें भी आपका ये सर्टिफिकेट प्लस जो आपका वाणिज्य से स्नातक होना चाहिए, ठीक है। तो लेखा प्रशिक्षण का एक पद इसमें रहने वाला है, ये भी आपका सेम रहेगा। इसमें आपकी ग्रेजुएशन जो है होनी चाहिए स्नातक से, जो है कॉमर्स से, ठीक है, ले, लेखा प्रशिक्षण। तो ये अलग-अलग विभागों में जो है ये रहने वाला है। तो ये आप पूरा पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये देख सकते हैं कार्य सहायक तृतीय लेखा, ठीक है। तो ये आपको देख सकते हैं काफ़ी अलग-अलग विभाग इसमें दिए गए हैं। तो इसमें तो शायद से कंप्यूटर की टाइपिंग भी मांगी गई है, साथ में 6000 की डिप्रेशन हिंदी में मांगी गई है और 7000 की डिप्रेशन इंग्लिश में मांगी गई है, ठीक है। तो ये इसका जो है रहेगा। अब देखिए लिखित परीक्षा किस तरीके से रहने वाली। सामान्य वर्ग ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थी को 45% तथा अनुसूचित जाति जनजाति को 35 अंक न्यूनतम लाना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये जो है क्वालिफाइंग मार्क्स रहते हैं और इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी एक बट्टे चार की, ठीक। तो ये चीज़ें हो गई। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को भी लाइक करते रहिए, ठीक है, क्योंकि बहुत ही एक्सक्लूसिव जानकारी आपके लिए हम ला रहे हैं। अब बात करते हैं आयु सीमा कब से काउंट होगी, ठीक है। तो ये जो भर्ती विज्ञापन है ये आपका 2021 में निकला था, अभी चल रहा है 2022, ठीक है। तो 2022 चल रहा है। तो अब सरकार देखते हैं कि सरकार किस तरीके से 2022 को या 2021 तक ये विज्ञापन का डेट रिलीज़ करती है, तो वो तो सरकार पे डिपेंड करता है। तो आगे की प्रोसेस क्या रहेगी वो हम आपको बता देंगे। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। जितने भी 21 से 42 वर्ष तक के, मुझे नहीं लगता इससे ऊपर के कोई कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। जहाँ तक लग रहा है 2021 से जो है आपकी आयु काउंट होगी, ठीक है। तो उसका अपडेट भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप लोग तैयारी करते रहें। साथ में इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, इसका नोटिफिकेशन आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। और ये चीज़ें हो गई। इसके बाद बात करते हैं आरक्षण, ये हो गया, आरक्षण सभी को मिलेगा। फॉर्म की फ़ीस की बात करें तो जहाँ तक है तीन सौ रुपये फ़ीस होगी या निःशुल्क भी हो सकता है, ठीक है। तो अभी सरकार पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से वो लोग आवेदन करती है। ऑनलाइन आवेदन की बात आई तो ऑनलाइन आप लोगों को किस तरीके से करना है, P C S dot U K dot G O V dot in की वेबसाइट में जाके आप लोग आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो उसका भी मैं आपको जो है प्रोवाइड करा दूंगा। और तो अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इसका Syllabus रहने वाला है, ठीक है। तो जितनी भी पोस्टें थी सभी का Syllabus सेम रहेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के बारे में, ठीक है। तो इसमें ये जो है टॉपिक्स आपको दिए गए हैं, इसके बारे में जो है क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो इसका मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रोवाइड करा दूंगा, मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये आप यूनिट देख सकते हैं एडवांस फाइनेंस अकाउंटिंग, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। इसके बाद फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठीक है। तो एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, वहाँ आपको कोई बैलेंस शीट बनाने को नहीं आएगा, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे और थोड़ा जो है कैलकुलेटिंग क्वेश्चन भी इसमें आते हैं, ठीक है। चौथी यूनिट है आपकी कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ठीक है। तो इसके बाद है आपका MIS auditing and taxation. Second देखते हैं नेक्स्ट जो रहेगा आपका, तो इतनी ही जो है आपके टॉपिक रहने वाले, मतलब पांच टॉपिक से ही क्वेश्चंस आएंगे। तो इसमें आपकी ना कोई उत्तराखंड की जीके पूछी जाएगी, ना सामान्य ज्ञान, ना करंट अफेयर्स, ना रीजनिंग, ठीक है। तो ये ही आपका जो है Syllabus रहने वाला है, ठीक है। तो और कोई अपडेट चाहिए तो आपको प्रोवाइड करा देंगे, कुछ पूछना है तो कमेंट में पूछ सकते हैं और टेलीग्राम लिंक ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो यूके पीएससी स्टडी मटेरियल, ठीक है। तो टेलीग्राम में उसका जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड है और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके जाना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।